इस वीडियो में हम गर्भासय के कमजोर होने के लक्षण और इससे बचाओं के तरीके के बारे में बताने वाले हैं। खराब पोशन और गतिहिन आदते बच्चे दानी को कमजोर बना देती हैं। कमजोर गर्भासय का मतलब हिष्टेरेक्टोमी और सी सेक्षन का खत्रा बढ़ने से हैं। इसलिए एक मजबूत बच्चे दानी आपके संपूर्ण स्वस्थ, प्रजनन छमता और लंबी उम्र के लिए बहुत जरूरी है। तो वाई ये जानते हैं गर्भासय के कमजोर होने के लक्षन और इससे बचाओ के तरीके। गर्भासय का मुख्य कारिय निस्यचित डिम्ब का पोशन करना है। एक बार जब निस्यचित डिम्ब को एंडोमेट्रियम में ट्रांस्प्लांट कर दिये जाता है तो यह गर्भासय की बलड वेसिल से पोशन प्राप्त करता है। और इसके बाद एक ब्रून बनता है। इस दावरान कई चीज़े आपके गर्भासय के ठिक से काम नहीं करने का कारण बन सकती है। जैसे अनियमित मासिक धर्म, गर्भासय फाइब राइड, प्रजनन अंगों की ताकत को बढ़ाने के लिए बच्चे दानी या गर्भासय को मजबूत रखने की बहुँच जरूरत होती है। बच्चे दानी के कमजोर होने के लगशंड हरेगा अगर बच्चे दानी कमजोर होगी तो गर्प नहीं ठारेगा बार बार मीस कैरेज हो जाएगा तक जिकी समस्या रहेगी अलग तरह की ब्लीडिंग और डिस्चार्ज होने लगेगा यूरीन इन्फिक्षन होना या फिर करना फैदे मन्ध है दरअसल बीजों में हेल्दी फैट होता है जो बच्चे-दानी की मास्पेसियों को मजबूत करता है हरी पत्तेदार सबजिया जो महिलाए गर्बधारन नहीं कर पा रही है उन्हें बच्चे-दानी को श्ट्रॉंग बनाने के लिए हरी पत्तेदार पेट का pH लेवल बैलेंस रहता है इसके अलावा हरी सबजियों में फोलेट बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है जो बच्चे दानी की कमजोरी को दूर करने के लिए बेहत जरूरी है कि नहीं कार्णों से महिला की बच्चे दानी में कमजोरी आ गई है तो उस महिला को अक्सर ताजे फल खाने की सलाह दी जाती है अगर आप फलों का रस ले रहे हैं तो कोशिस करें कि यह घर का बना हुआ हो दरसल फलों में पाय जाने वाले विटामीन मिनरल और फ्लेवे नॉइट बच्चे दानी को स्ट्रॉंग बनाने के लिए बहुत जरूरी है विटामी करता है नाश्ते में साबुत आनाज का सेवन उन महिलाओं के लिए बहुत फैदेमन है जिन्हें कमजोर बच्चे दानी के कारण गर्भ नहीं ठार रहा है दल्य की नोवा और और से बहुत अच्छे विकल्प है तो अगर आपको भी गर्भ धारन करने में परिसानी हो रही ह तो यहां बताएगा उपाय आपकी मदद कर सकते हैं कुछ समय तक इनका सेवन करके जरूर देखें फिर भी कोई परिणाम न मिले तो देर न करते हुए डॉक्टर से संपर्क करें तो इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइ अब मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद